नमस्कार दोस्तों, AD NEWS चैनल में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। तो हरियाणा सरकार ने डिप्टी सीएम ने सभी के हरियाणा में बिजली बिल उपभोक्ताओं को बड़ी ही खुशखबरी ऐलान कर दिया, यानी कि सभी का सारा का सारा बिजली बिल माफ माफी योजना करने के लिए डिप्टी सीएम ने सभी हरियाणा वासियों को और सभी 22 जिलों में धमाका भी कर दिया है। तो हरियाणा सरकार का बड़ा फैसला, अब इन लोगों को मिलेगा मुफ्त में बिजली कनेक्शन। तो प्रदेश की अनधिकृत कॉलोनियों और झुग्गियों में रहने वाले परिवारों को भी बिजली कनेक्शन मिलेगा। तो बिजली मीटर के लिए उन्हें संपत्ति के स्वामित्व का प्रमाण पत्र बिल्कुल भी नहीं देना होगा। इसके लिए हरियाणा विद्युत विनियामक आयोग ने नियमों में बदलाव किया है और अनियमित कॉलोनियों में बिजली कनेक्शन के लिए नागरिकों को सिर्फ आवेदन करना होगा, उनसे कोई अन्य दस्तावेज नहीं मांगा जाएगा। तो आवेदन के बाद करीब एक महीने में बिजली कनेक्शन आपको मिल जाएगा और अनियमित कॉलोनियों में बिजली कनेक्शन के लिए नागरिकों को सिर्फ आवेदन करना होगा, इसके लिए उनसे कोई भी अन्य दस्तावेज नहीं मांगा जाएगा। तो वहीं प्रदेश में करीब तीन हज़ार अनियमित कॉलोनियां हैं, इनमें रहने वाले परिवारों को यानी कि लाखों परिवारों को इसका लाभ भी मिलेगा। हालांकि बिजली कनेक्शन लेने के लिए इन परिवारों को बिजली निगम को एक शपथ पत्र भी देना होगा कि वे बिजली बिल को स्वामित्व के प्रमाण के रूप में उपयोग नहीं कर पाएंगे। शपथ पत्र में यह स्पष्ट लिखा होगा कि उपभोक्ता जो भी बिजली कनेक्शन ले रहा है वह अस्थायी है और उस पर उसका मालिकाना हक नहीं होगा।